किसानों का क्रिशी कानूनों के विरोध में चल रहा अंदोलन थमने का नाम नहीं ले रहा है पिछले कई दिनों से किसान अंदोलन रथ हैं इसी कड़ी में किसानों ने टोल प्लाजाओं पर हला बोला है किसानों द्वारा करनाल के घरोंडा सिर्ट टोल प्लाजा पर अपना डेला जमाली आ गया है बताय जा रहा है कि किसान यहां पर तीन दिनों तक बैठेंगे किसान यूनियनों के आवान पर पूरे प्रदेश में आज से 27 दिसंबर को टोल प्लाजा फ्री करने का आवान किया गया है जिसके चलते आज करनाल के नजदीक बस्ताडा टोल प्लाजा पर किसानों द्वारा सुबै से ही धरना दिया गया इस दोरान किसानों ने सरकार के खिलाफ नारे बाजी भी की इस मोके पर हरियाना किसान यूनियन के प्रदेश अदेख्ष गुर्णाम सिंग चुन्नी भी किसानों का होसला बढ़ाने के लिए बस्ताडा टोल प्लाजा पर पहुँचे उन्होंने किसानों से आवान किया कि शांती प्रिया ढंग से टोल फ्री करने का जो आवान किया है उस पर अमल करें किसी प्रकार किया आप जनिवान ने अफरत अफरीका माहोल पैदा ना करें उन्होंने कहा कि जब तक सरकार किसानों की मांगे नहीं मान लेती इसी प्रकार किसान यूनियन धरने प्रदर्शन करती रहेगी तक इसमें तो कोई दिक्केत ही नहीं कि भी क्योंकि किसान एक सब को पेट बढ़ता है अर आज ही देख रहे हैं तोल टैक्स फिरी है यह सई सरकार तो किसान सरकार तो यह है जिसके एक वाज से ही पहले बंद होया अब तीन दिन के लिए बंद रहाएगा और यह बंदार अब किसान भूखे मर्ते वापिस बागेगे लएकं उसका उलता ही वो चुका है रहा है अरे युषारी दुनिया का पैटे यह सारी उनका पैटेंबढ रहे है और आमको कहते हैं भुक्खमर एगे नहीं पूरे जोस के साथ पूरे जोस के साथ अंधोनरमें अगा करण नगया अ इनावार! वाण नेक्टाइ! इनावार! ऐसे ही लेटेस्ट रबरे पाने के लिए बेल इकन को ख्लिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें! बन्ने वाल! राजगराना एंड जोती गार्डन अजे बीडी बैंक्वेट एंटर्प्राइब